अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे। Eid Special Recipe में आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पाँच मिनट में बनने वाला biscoff dessert. Lotus biscoff cookies आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं और इनसे आप देख रहे होंगे केक्स बनते हैं, चीज़ केक्स बनते हैं। आज मैं dessert की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही इजी रेसिपी है, पाँच मिनट में बन जाती है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं और मज़ेदार सा dessert आप जल्दी बना सकते हैं और ईद पे इसको सर्व कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमें चाहिए lotus biscoff cookies का बड़ा पैकेट, 250 ग्राम्स का पैकेट आता है, वो आप ले लें। ये बिस्किट्स कुछ ऐसे दिखते हैं, मैं एक ट्रे में रख देती हूँ। इसकी हम लेयर्स लगाएंगे, ठीक है। क्रीम हम विप करेंगे। क्रीम के लिए मैंने फुल फैट क्रीम ली है। इसको मैंने आधा घंटा पहले फ्रीज़र में रख दिया था ताकि अच्छे से चिल हो जाए। मैं यूज़ करूँगी एक पूरा पैकेट और एक हाफ़ पैकेट। और इसके लिए जो बोल हम यूज़ करेंगे उसको भी मैंने आधा घंटा पहले फ्रीज़र में रख दिया था ताकि अच्छे से चिल्ड हो और क्रीम हमारी अच्छे से विप हो। तो मैं निकाल देती हूँ वो पूरा एक पैकेट और दूसरे में से हाफ़ पैकेट और। अगर आप इसको फ्रिज में रखते हैं तो चार से पाँच घंटे पहले आप कम से कम फ्रिज में रखें। शुगर ऐड करूँगी, पिसी हुई चीनी है टू टेबल स्पून्स, और इसको हम अच्छे से बीट करेंगे। हमने इसको चार से पाँच मिनट अच्छे से बीट किया है ताकि सॉफ्ट सी पीक्स फॉर्म हो जाएं। ठीक है, ये देखें इसकी सॉफ्ट पीक्स बन गई हैं। क्रीम हमारी विप हो चुकी है। अब हम अपनी dessert की लेयरिंग करेंगे। सबसे पहली लेयर देखिए हम lotus biscoff cookies की एक एक बिस्किट में रखती जा रही हूँ और ट्रे आप अपने हिसाब से किसी भी साइज़ की ले सकते हैं, उसी के हिसाब से आपने बिस्किट्स लेने हैं। एक लेयर मैंने बिस्किट्स की दे दी, इसके ऊपर मैं क्रीम की लेयर दूँगी। मैं इस लेयर में हाफ़ क्वांटिटी यूज़ कर रही हूँ क्रीम की और बाकी जो हाफ़ है ऊपर से हम उसकी लेयर देंगे। अच्छे से इसको स्प्रेड कर देंगे। अब इसके ऊपर हम दूसरी लेयर देंगे। इसके लिए मैंने लिया है lotus biscoff का स्प्रेड। ये स्प्रेड मैंने घर पे बनाया है। इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो कमेंट्स में बता दीजिए। मैंने माइक्रोवेव में इसको थोड़ा सा गर्म किया है ताकि थोड़ी सी इसकी फ्लोई कंसिस्टेंसी हो जाए। ये मैं ले रही हूँ 150 ग्राम्स। इसके ऊपर अच्छे से हम स्प्रेड कर देंगे। इन्हीं biscoff cookies को यूज़ करते हुए मैंने स्प्रेड बनाया है। तो ये एक मज़ेदार सी लेयर आ गई biscoff Spread की। इसके ऊपर हम दोबारा से एक लेयर देंगे बिस्किट्स की और एक लेयर ऊपर से देंगे हम क्रीम की। जो विप्ड क्रीम थी वो सारी की सारी इसके ऊपर हम डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर देना है। थोड़ा सा मैं इसको स्मूथ कर रही हूँ और इसके ऊपर हम अपने स्प्रेड से पाइप करेंगे।
और किसी भी टूथपिक या बारबेक्यू स्टिक की मदद से इस पर हम डिज़ाइनिंग कर लेंगे। इसमें वेरिएशन ये कर सकते हैं कि आप एक पूरी लेयर ऊपर से स्प्रेड की दे सकते हैं या फिर इन्हीं कुकीज़ का क्रम्स बना के ऊपर से आप उसकी भी लेयर दे सकते हैं। मैं कुकी क्रम्स बना के इसकी साइड से थोड़ी सी डेकोरेशन करूँगी। और ये हमारा मज़ेदार सा lotus biscoff dessert तैयार है। इसको हम देते हैं फाइनल टच और इसको हम फ्रिज में रख देंगे, चिल करेंगे, कम अज़ कम छः से सात घंटे आप रख देंगे और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स के लिए आप इसको ओवरनाइट फ्रिज में रख दें और नेक्स्ट डे सर्व करें। इसमें जो बिस्किट्स हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं और फिर इसका बहुत ही कमाल का टेस्ट आता है। इन बिस्किट्स की ख़ास बात यह है कि इसमें कैरमल फ्लेवर है और ये पूरा dessert जो है आपको कैरमल और क्रीम का फ्लेवर आता है, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है और आप इनकी सिंगल सर्विंग भी बना के उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये ज़रूर बनाइएगा dessert, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ईजी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक दीजिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा। और biscoff Spread की रेसिपी भी मैंने बनाई हुई है, वो भी जल्द मैं अपलोड कर दूंगी, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और यहाँ पे दिए हुए लिंक से। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।